हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप लोग और worksheet से आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है? मुझे लगता है ठीक ही चल रहा होगा क्योंकि सारे worksheet आपको अवेलेबल हो रहे हैं। तो आज की worksheet है 56 और ये worksheet class 3 टू 5 के लिए है। इस worksheet में आप अपना नाम यहाँ लिखेंगे और नेक्स्ट अपना कक्षा और सेक्शन भी यहाँ लिखेंगे और फिर अध्यापक और अध्यापिका का नाम यहाँ लिखेंगे। तो इस worksheet में हमें सीखना है नापने में मज़ा। तो इससे पहले भी हम नापते आए हैं, कभी बालिश्त से नापे हैं, कभी हाथ से नापे हैं, कभी पैर से ना, कदमों से नापे हैं, कभी मम्मी पापा के हाथ से नापे हैं। तो इसी चीज़ को हमें और विस्तार से जानना है कि नापने का क्या सही तरीका हो सकता है। कह रहा है पिछले कुछ हफ्तों से हम घर की, घर पर चीज़ें नाप रहे हैं। आप प्लेलिस्ट में जाकर के पीछे के नापने वाले worksheet को देख लीजिएगा कि हम लोगों ने पहले कैसे कैसे नापा है। तो कभी अपने हाथ से, तो कहीं अपने कदमों से, कभी मम्मी पापा के हाथ से, तो कभी मम्मी पापा के कदमों से। मगर उस प्रक्रिया से आपके और आपके मम्मी पापा के द्वारा लिए गए नाप में अंतर आ जाता है। क्योंकि हम जब हाथ से नापते हैं तो हमारा हाथ छोटा है, मम्मी पापा का हाथ बड़ा होता है। तो अगर एक ही चीज़ को मैं अपने हाथ से नापूं और फिर आप उसी चीज़ को मम्मी पापा के हाथ से नापेंगे तो छोटा बड़ा होगा, उसका सही नाप नहीं आएगा। यदि कुछ ऐसा मिल जाए जिससे आप नापें या आपके मम्मी पापा नापें और नाप एक ही आए तो कैसा रहेगा? मतलब कि नाप में कोई अंतर नहीं आना चाहिए, हम जो नाप रहे हैं वो नाप सही होना चाहिए। तो देखते हैं वो क्या हो सकता है। कह रहा है यदि आपके पास कोई सुतली पड़ी हो या फिर कोई नाड़ा हो तो उसे ले लें और उस पर एक बड़े फुट्टे के नाप का एक निशान लगा लें। यहाँ जो आप फुट्टा देख रहे हैं, ये फुट्टा है ना, और इसके बगल में एक सुतली है। तो इस तरह से आप एक सुतली ले लें और एक फुट्टा ले लें और फुट्टे के नाप का निशान लगा लें उस पर। क्या आप जानते हैं कि फुट्टे को फुट्टा क्यों कहा जाता है? आपने सही अनुमान लगाया, क्योंकि यह एक फुट लंबा होता है। एक फुट लंबा मतलब इसमें 12 इंच होते हैं। 12 इंच बराबर एक फुट होता है। तो ये जो फुट्टा जो है ये एक फुट लंबा होता है, इसीलिए इसको फुट्टा कहते हैं। और आपके ज्योमेट्री बॉक्स में जो फुट्टा होता है, ठीक ना, वह आधे फुट का होता है। आधे फुट मतलब 6 इंच का होता है, क्योंकि ज्योमेट्री बॉक्स का आकार छोटा होता है और उसमें एक फुट का फुट्टा अटेगा नहीं, ठीक ना, नहीं आएगा, वो ज्योमेट्री बॉक्स छोटा हो जाएगा। इसलिए दो आधे आधे फुट के फुट्टे मिलकर एक फुट का फुट्टा बन जाता है। मान लीजिए एक आपके ज्योमेट्री बॉक्स में जो है वह छः इंच का है, छः, ठीक, ये छः इंच का है। तो इस तरह से अगर दो फुट्टा लेंगे हम छः छः इंच के, ठीक ना, तो ये मिल करके एक फुट्टा बन जाएगा, ठीक। तो एक फुट का जो फुट्टा है ज्योमेट्री बॉक्स में पूरा नहीं आएगा, इसीलिए इसको आधे आधे फुट का छः छः इंच का बना दिया जाता है और तब इसको ज्योमेट्री बॉक्स में रख दिया जाता है। अब आपको अगर कोई चीज़ एक फुट का नापना होगा तो इससे दो बार नापेंगे तो एक फुट का हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम, कह रहा है अगर आपके पास बड़ा फुट्टा न हो तो छोटे फुट्टे से दो बार निशान लगाएं और इस तरह आपका निशान भी बड़े फुट्टे के निशान के बराबर हो जाएगा। एक बार निशान लगाने से के बाद उससे आगे फुट्टे की मदद से निशान लगाते जाएं और इस तरह से पूरी सुतली या नाड़े पर पाँच छः निशान लगा लें, ठीक ना, या हर इंच पर उसका निशान लगा लें। तो एक फुट में अगर आप एक एक इंच पर निशान लगाएंगे तो बारह निशान लगेगा, लेकिन दो दो इंच पर लगाएंगे तो वो छः निशान लगेगा। तो इस तरह से आप देख लें कि आप एक फुट पर लगाएंगे कि दो एक इंच पर निशान लगाएंगे सुतली पर कि दो दो इंच पर लगाएंगे। अगर कम निशान लगाना है तो दो दो इंच पर लगाइए, छः निशान में ही एक फुट का हो जाएगा। और ज़्यादा निशान लगाना है, एक एक इंच की वस्तु को नापना है तो आप एक एक इंच पर निशान लगाइए। अब आपकी नापने वाली सुतली बनकर तैयार है। और सुखमन ने भी ऐसे ही एक सुतली बनाई। सुखमन एक लड़का है और उसने भी ऐसी एक सुतली बनाई और घर के कुछ चीज़ों को नापा। तो आइए देखते हैं कि सुखमन ने क्या नापा। कह रहा है कि सुखमन ने जब नीचे दी गई चीज़ों को इसी निशान पर लगी सुतली से नापा तो उसने देखा कि कुछ चीज़ों का नाप दो फुट से थोड़ा ज़्यादा था तो कुछ चीज़ों का नाप दो फुट से थोड़ा कम भी था। तब देखते हैं कि उसने किस किस चीज़ों को नापा। जब आप भी अपनी उस निशान लगी सुतली से नीचे दी गई चीज़ों को नापिए, करा कि अब आप भी उस निशान लगी हुई सुतली से नीचे दी गई चीज़ों को नापिए। यहाँ जो चीज़ों के नाम दिए गए हैं उनको नापना है। और यदि आपको भी नापते हुए ऐसा लगे तो आप लिख सकते हैं थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा कम, ठीक ना। जैसे आप पलंग की लंबाई और चौड़ाई नापिए, पलंग कितने फुट लंबा होता है, मान लीजिए ये आपका पलंग है, ठीक ना। पलंग ऐसा ही होता है ना, आयताकार होता है, रेक्टेंगल के आकार का होता है पलंग। तो आप इसकी चौड़ाई को नापिए और फिर इसकी लंबाई को भी नापिए और उसको लिखिए कितना फुट कितना इंच लंबा चौड़ा है, ठीक। नेक्स्ट है तकिए की लंबाई और चौड़ाई भी, तकिया भी इसी तरह का होता है, तो आप तकिया की लंबाई और चौड़ाई भी नाप सकते हैं। और तीसरा है मेज की लंबाई और चौड़ाई। मेज जो होता है, मेज आप देखें ना, मेज कुछ इस तरह का होता है, सॉरी, मेज का जो आकार होता है, एक पाया यहाँ, एक पाया यहाँ, एक पाया यहाँ, दूसरा पाया यहाँ, ऐसा होता है मेज। तो आप मेज की लंबाई चौड़ाई भी नाप सकते हैं। नेक्स्ट आप दुपट्टे की लंबाई, दुपट्टा सबके घर में होता है, तो दुपट्टे की लंबाई चौड़ाई नापिए। लंबाई इस वाले भाग को कहते हैं और चौड़ाई इस वाले भाग को कहते हैं, ठीक ना। और तौलिए की लंबाई चौड़ाई नापिए और खिड़की की लंबाई और चौड़ाई नापिए, ठीक। तो ये सारा चीज़ एक्टिविटी है, ये आपको खुद ही करना है, इसको worksheet में लिखना नहीं है। और आप अगर नाप रहे हैं तो नाप करके लिख भी सकते हैं कि इतने पलंग की लंबाई और चौड़ाई कितनी है, मेज की लंबाई और चौड़ाई कितनी है, तौलिए की लंबाई और चौड़ाई कितनी है, तकिए की लंबाई और चौड़ाई कितनी है, दुपट्टे की लंबाई और चौड़ाई कितनी है, और फिर खिड़की की लंबाई और चौड़ाई कितनी है। नेक्स्ट सबसे अंत में आपको दरवाजे की लंबाई और चौड़ाई नापनी है, ठीक ना, कि दरवाज़ा कितना लंबा कितना चौड़ा है। अब कह रहा है कि एक बार मम्मी पापा से भी उसी सुतली से इन चीज़ों को नापने के लिए कहिए, क्या इस बार आपका और आपके मम्मी पापा का लिया हुआ नाप एक बराबर आया? तो ये इसका उत्तर हाँ होगा, ठीक ना, क्योंकि ये बराबर ही आएगा। वो सुतली नपी हुई है, उससे नाप में कोई अंतर नहीं आएगा, तो इस प्रश्न का उत्तर हाँ होगा, ठीक। अब कह रहा है क्या आपको क्या लगता है नापने के लिए कौन सा तरीका सबसे ज़्यादा बेहतर है, हाथ से या निशान लगी सुतली से? तो आप इसका उत्तर लिखेंगे कि नापने का सबसे अच्छा तरीका जो है वो निशान लगी सुतली है। चूँकि हाथ छोटे बड़े हो सकते हैं, लेकिन जिस सुतली पर निशान लगाया जाता है वो बिल्कुल परफेक्ट होगा और उससे गलती नहीं होगी, वो नापने का सबसे सही तरीका है। तो इस तरह से आपका जो worksheet है, worksheet नंबर 56, ये कंप्लीट हुआ और नेक्स्ट worksheet भी आपके इस चैनल पर आते रहेंगे। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट worksheet में, तब तक के लिए गुड बाय।